आप सभी श्रोतागण को Bindu tiwari का सादर नमस्कार। मेरे YouTube चैनल पर आप सभी श्रोतागण का मैं हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करती हूँ। आज के सेगमेंट में मैं आप लोगों के लिए भूविज्ञान यानी जियोलॉजी पार्ट थर्टी लेकर आप लोगों के बीच में हाजिर हूँ। यह हमें तकनीकी रूप से उपलब्ध कराने में परम आदरणीय गुरु डॉक्टर Mukund Neelkanth Joshi सर का सहयोग रहा। सर को मैं नमन करती हूँ। चलिए आइए हम जानते हैं आज पार्ट थर्टी के बारे में। अगर ट्वेंटी नाइन तक आपने अच्छे से सुना होगा तो आपको काफ़ी अच्छा समझ में आएगा और कॉम्पिटेटिव एग्जाम में भी आपके काफ़ी हेल्प करेगा। तो चलिए, जैसा कि हमने पहले आपको बताया कि 18वीं शताब्दी के मध्य तक मनुष्य का ज्ञान पत्थर माने पत्थर ही था। खनिज, शैल, जीवाश्म वगैरह की अलग-अलग परिभाषाएँ नहीं बनी थी। रत्न तो प्राचीन काल से ही पता थे, पर रत्न भी सामान्य खनिज ही हैं, यह ज्ञान नहीं था। अनेक धातुएँ भी मालूम थी और उन्हें कुछ विशिष्ट पत्थरों को गलाकर निकाला जा सकता है, यह जानकारी तो थी, पर अभी रसायन शास्त्र का विकास नहीं हुआ था। इन सारी परिस्थितियों में पत्थरों का अध्ययन विद्वानों के सामने एक समस्या बना हुआ था। मैं जो यह भूविज्ञान की कहानी लिख रहा हूँ तो इसे पढ़ने वाले मेरे अनेक मित्र मुझे बार-बार कह रहे हैं कि आप केवल यूरोप की बात बता रहे हैं, भारत में भी प्राचीन काल से ज्ञान विज्ञान बहुत बढ़ा चढ़ा था, आप उस पर कुछ क्यों नहीं लिखते? मैंने उन्हें कहा कि यह तो सर्वविदित ही है कि भारतीय सभ्यता भी अत्यंत प्राचीन सभ्यता है और पुरातात्विक प्रमाणों से हम जानते हैं कि भारतीय भी प्राचीन काल से पत्थर, धातु और रत्नों का प्रयोग करते रहे हैं। इसीलिए खनन विद्या, धातु विज्ञान रत्न विज्ञान आदि का अध्ययन यहाँ भी निश्चित रूप से हुआ होगा ही। हमें अनेक स्थानों पर हड़प्पा पूर्व कालीन तांबे की मृतिकाओं की प्रतिमाएँ मिली हैं, जिनके तांबे का रासायनिक विश्लेषण करने से पता चलता है कि वह तांबा राजस्थान के खेतड़ी तांबा क्षेत्र से आया था। आज खेतड़ी में तांबे के अयस्कों के खाने हैं, लेकिन प्राग ऐतिहासिक काल में भी लोग वहाँ से तांबा निकालते थे। जब वो हार से सीसा, कोलार से सोना, आंध्र से हीरा, झारखंड से लोहा प्राप्त होता था। मौर्य काल से पत्थरों की मूर्तियाँ बनने लगी थी। अशोक का सिंह शीर्ष स्तंभ का पॉलिश सर्वज्ञात है। गुप्त काल में बने लोहे के खंभे मिलते हैं। तो यह सारा विज्ञान तो था ही, इसमें कोई संदेह नहीं, और उसके अनेक लिखित प्रमाण भी मिलते हैं जिन पर विद्वानों ने काफी अध्ययन किया है और कर रहे हैं। भूविज्ञान के अन्य विषय जैसे भूकंप आदि पर भी चर्चा मिलती है। इस सारे प्राचीन भारतीय भूविज्ञान विषय की चर्चा हमें करनी है और यथावकाश हम करेंगे भी, परंतु जैसा मैं पहले कह चुका हूँ, मेरे मत में प्राचीन भारतीयों का वह ज्ञान हमें उत्तराधिकार में नहीं मिला है। आज जो भूविज्ञान हम पढ़ते हैं उसका विकास यूरोप में ही हुआ और हमें वह वहीं से प्राप्त हुआ। यह अलग बात है कि जिन्हें वह मिला वे पुराने ग्रंथों से खोज खोज कर निकालते हैं कि यह पता था, वह पता था, इस तरीके की बात बताते हैं। पत्थरों का अध्ययन कैसे करना चाहिए, यह तो 18वीं शताब्दी तक बड़ी समस्या थी। अरिस्टोटल से लेकर प्राचीन परंपरा परंपरा वाले वैज्ञानिक मानते थे कि पत्थर प्रकृति का वैसा ही एक अंग है जैसा प्राणी और पेड़ पौधे हैं।
अतः तीनों को समान तरीके से पढ़ना चाहिए, परंतु हम यह देख चुके हैं कि इसमें बहुत दिक्कतें आती थी। गेस्नर ने पत्थरों के भौतिक गुणों जैसे आकृति, रंग आदि के आधार पर वर्गीकरण किया। रासायनिक संगठन की बात महत्वपूर्ण है, ऐसा भी लगने लगा था, पर रासायनिक विश्लेषण के तरीके नहीं मालूम थे। पत्थर बनने की प्रक्रियाओं की भी कोई पक्की जानकारी नहीं थी। क्रिस्टल विज्ञान का विकास अभी होना था। खनिज विज्ञान की उस शैशवावस्था में मैदान में आए अल्फ्रेड वर्नर, जिन्होंने खनिजों का गहन अध्ययन किया और आधुनिक खनिज विज्ञान की नींव रखी। इसके साथ ही वर्नर प्रसिद्ध हैं कि उन्होंने सभी पत्थरों की उत्पत्ति पानी से मानी और नेपच्यूनिस्ट विचारधारा के जनक बने। वर्नर के व्यक्तित्व के बारे में और उन, उन्होंने कौन से कार्य किए, इसके बारे में हम आगे चर्चा करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो को उन तक ज़रूर शेयर करिए जो इंटरनेट सेवा से वंचित हैं। आप सभी का आदर सम्मान के लिए आप सभी को तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रिया। आप सभी श्रोतागण को Bindu tiwari की तरफ से नमस्कार।